हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम चौथी क्लास मराठी का फोर्थ CHAPTER करेंगे जिसका नाम है चित्रवर्णन। ठीक है, लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। ठीक है, और इससे पहले मैंने बाकी के भी तीन CHAPTER की वीडियोस बना के डाल दिए, अगर आप वो नहीं देखे हो तो वो कर लो पहले। चित्रवर्णन मतलब पिक्चर डिस्क्रिप्शन, मतलब यहाँ पे आपको एक पिक्चर्स जो है ना देख के आपको बताना है कि इसमें क्या क्या हो रहा है। देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि देखो यहाँ पे दो बच्चे लोग हैं जो कागज़ की नाव बना के पानी में चला रहे हैं। और यहाँ पे देखो दो लोग खड़े हैं पतरे के नीचे जो बारिश से बच रहे हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो देखो यहाँ पे चिड़िया ढेर सारी है जो पेड़ पे बैठी हुई है। और यहाँ पे एक देखो बच्चे लोग स्कूल का बैग लेके जा रहे हैं, छाता लिए हैं। और यहाँ पे देखो एक किसान अपने बैलों को लेके जा रहा है। दो बच्चे लोग हैं जो पत्ते की मदद से छिप रहे हैं ताकि बारिश उन पे नहीं आए। ठीक है, तो ऐसे देख के हमें मराठी में डिस्क्रिप्शन देना है। ठीक है, तो मैं आपको वो दिखाता हूँ कैसे करना है। तो देखो बच्चों, मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख के रखा है। ठीक है, अभी हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, या चित्रात पावसाळ्याचे दिवस आहेत। मतलब कि ये जो चित्र है, जो फोटो है, इसमें हमें क्या दिख रहा है, बारिश का दिन है। देखो पिक्चर में दिख रहा है ना, यहाँ पे बारिश हो रही है, पानी भरा हुआ है, तो ये पिक्चर में बारिश का दिन दिख रहा है। अचानक पाऊस सुरू झाला, त्यामुळे सर्वांची धावपळ सुरू झालेली आपल्याला या चित्रात दिसत आहे। मतलब क्या, अचानक पाऊस, पाऊस मतलब बारिश, तो अचानक बारिश शुरू हो गई है तो सब लोग भाग दौड़ कर रहे हैं, ऐसे हमें ये पिक्चर में दिख रहा है। देखो सब लोग भाग रहे हैं, ये देखो ये आदमी भीग रहा है, ये भी भाग रहा है, दो जन यहाँ पे खड़े हैं ताकि नहीं भीगे। अभी आगे क्या है, दोन मुले पावसाच्या वाहत्या पाण्यात कागदाची होडी बनवून सोडत आहे। मतलब ये जो होड़ी मतलब क्या होता है, होड़ी मतलब बोट, मतलब नाव, कागदाची मतलब कागज की नाव। ये दो बच्चे हैं, देखो यहाँ पे दिख रहा है कि दो बच्चे कागज की नाव बना के पानी में छोड़ रहे हैं। मुले छत्री घेऊन शाळेत जात आहेत। शाळेत मतलब स्कूल, मतलब बच्चे छाता लेके स्कूल जा रहे हैं। देखो यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है, देखो एक बच्चा यहाँ पे है जो छाता लेके स्कूल जा रहा है, और ये देखो यहाँ पे भी कुछ बच्चे लोग हैं जो छाता लेके स्कूल जा रहे हैं। दोन माणसे भिजू नयेत म्हणून घराच्या छपराखाली उभे आहे, उभी आहेत। मतलब छपरा खाली मतलब छपरा के नीचे, मतलब ये क्या बताया यहाँ पे कि दो लोग भीगे नहीं, इसके लिए देखो यहाँ पे छपरे के नीचे खड़े हैं ये दोनों, ताकि ये भीगे नहीं, बारिश से बच रहे हैं।
एक मुलगी रेनकोट घालून जात आहे। मतलब एक बच्ची रोन रेनकोट, एक लड़की रेनकोट पहन के जा रही है। देखो यहाँ पे यहाँ पे एक लड़की रेनकोट पहन के जा रही है। एक म्हातारा शेतकरी बैलांना घेऊन जात आहे। मतलब कि एक ये जो है ना गरीब, ये जो किसान है वो अपने बैल को लेके जा रहा है। यहाँ पे देखो इसके बैल है और ये जा रहा है। त्यांच्याकडे छत्री नाही म्हणून शेतकऱ्याने घोंगडी डोक्यावरून घेतली आहे। मतलब उसके पास छतरी नहीं है। देखो यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है छाता नहीं है उसके पास, तो क्या कर रहा है वो किसान, अपने सर पे घोंगड़ी, देखो ये जो इसके सर पे है ना किसान के, इसको घोंगड़ी बोलते हैं। ये अपने सर पे रखा है बारिश से बचने, बारिश से बचने के लिए। मुलाने झाडांच्या पा, पानांचा आसरा घेतला आहे। मतलब ये बच्चे लोग देखो, दो बच्चे लोग दिख रहे हैं ना, ये लोग कैसे झाड़ की पत्ती से अपने आप को बारिश से बचा रहे हैं। देखो यहाँ पे दिख रहा है हमें। पक्षी झाडावर जाऊन बसले आहे। मतलब कि पक्षी, देखो यहाँ पे पिक्चर में पक्षी मतलब चिड़िया, देखो ये सब चिड़िया है, पेड़ पे जाके बैठ गए, यहाँ पे हमें दिख रहा है ढेर सारी ब्यूटीफुल चिड़िया है यहाँ पे। अशा प्रकारे चित्रातील हे पावसाळ्याचे दृश्य फार मनोरंजक दिसत आहे। मतलब ये ये सब हमें ये चित्र से बहुत ही अच्छे अच्छे दृश्य दिख रहे हैं बारिश के, ठीक है। तो ऐसे ही आपको करना है, ऐसे लिखना है। अगर आपको इससे अच्छा लिखना आता है तो आप लिख सकते हैं, ये मैंने आपके लिए लिखा था, ठीक है। तो आज का हमारे चौथा चैप्टर कंप्लीट हो गया, तो इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। नेक्स्ट चैप्टर में हम करेंगे वार्या वार्या भिंगोर्या, ठीक है।